हेलो दोस्तों, डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। देशवासियों कोमा मैंने अभी अभी राष्ट्रपति के पद की शपथ ली है और इस महान देश की सेवा में अपने को समर्पण कर देने का दृढ़ निश्चय व्यक्त किया है। स्टॉप। मैं आपके सामने भारत के गणराज्य के प्रतीक और चिन्ह स्वरूप राष्ट्रपति के रूप में खड़ा हूँ। स्टॉप। हमें अपने प्राचीन इतिहास में देश के विभिन्न भागों में और विभिन्न युगों में गणराज्यों की स्थापना के उल्लेख मिलते हैं कोमा किंतु उनका प्रभुत्व देश के छोटे छोटे भागों तक ही सीमित था और हमें उनकी राज्य पद्धति का भी पूरा ज्ञान नहीं है। स्टॉप। यह पहला ही अवसर है जब यह सारा देश एक छत्र गणराज्य के आधिपत्य और शासन के नीचे आया है। स्टॉप। हमारे संविधान ने इस गणराज्य की व्यापक नींव का आधार इस देश के सब वयस्क स्त्री पुरुषों को बनाया है। स्टॉप। भारत के प्रशासन और उसके भाग्य का निर्माण करने के लिए करोड़ से अधिक भारतीयों ने अपने प्रतिनिधि चुने हैं। स्टॉप। इन प्रतिनिधियों ने मुझे राष्ट्रपति चुना है और यह कार्य करके उन्होंने उस संविधान को कार्यान्वित किया है जिसे हमने इतने परिश्रम से बनाया था। स्टॉप। व्यक्तिगत रूप में कोमा आपके एक देशवासी के नाते तथा इससे भी कहीं अधिक भारत की स्वतंत्रता के संघर्ष में आप में से अनेक के एक साथी के नाते कोमा मैं आपके विश्वास के इस अपूर्व प्रदर्शन के लिए अत्यंत कृतज्ञ हूँ। स्टॉप। किंतु कृतज्ञता से भी कहीं अधिक मैं इस उच्च पद के गुरुतर उत्तरदायित्व और भार का अनुभव कर रहा हूँ। स्टॉप। पैरा। इस लोकतंत्रात्मक गणराज्य की स्थापना तो स्वतंत्रता की प्राप्ति के बाद ही हो सकती थी। स्टॉप। अतः इस स्वतंत्रता को कोमा जिसे हमने कई पीढ़ियों के संघर्ष और तपस्या के बाद प्राप्त किया है, सुरक्षित रखना हम में से प्रत्येक का प्रथम और सर्वोपरि कर्तव्य है। स्टॉप। हमारा अटल उद्देश्य यह है कि हम जनता की स्थिति सुधारें और उसकी उन्नति करें कोमा किंतु देश के सुधार और उन्नति की हमारी सब योजनाएँ हमारी स्वतंत्रता स्थिर बने रहने पर ही निर्भर करती हैं। स्टॉप। उसी आधारभूत स्वतंत्रता पर ही तो हमारा वैयक्तिक और राष्ट्रीय जीवन निर्भर है। स्टॉप। अतः आपके समान ही मेरा भी यह कर्तव्य है कि चाहे जो भी त्याग करना पड़े कॉमा हम इस स्वतंत्रता को स्थिर बनाए रखें और इसकी रक्षा करें। स्टॉप। इस कर्तव्य को पूरा करने में मेरा प्रथम और सर्वोपरि प्रयास यह होगा कि देश के विभिन्न भागों कॉमा विभिन्न धर्मों और विचारों के लोगों के प्रति मैं समता और निष्पक्षता बरतूं। स्टॉप। दूसरा कर्तव्य कॉमा जिसमें कि मैं आपका सहभागी हूँ कॉमा यह है कि मैं अन्य सब देशों की मैत्री प्राप्त करने का प्रयास करूँ और उनसे सहयोग करने के रास्ते निकालूं। स्टॉप। इस देश के सब लोगों से मेरा निवेदन है कि वे मुझे अपने में से ही एक माने और मुझे ऐसा अवसर और प्रोत्साहन दे जिससे मैं यथाशक्ति उनकी सेवा कर सकूँ। स्टॉप। भगवान से मेरी विनती है कि वह मुझे शक्ति और सुबुद्धि दे ताकि मैं सच्ची सेवा भावना से अपने कर्तव्यों और उत्तरदायित्वों को पूरा कर सकूँ। स्टॉप पैरा। आदरणीय सदस्यों कॉमा भारत गणराज्य की सर्वप्रथम संसद के कॉमा जो हमारे संविधान के अनुसार चुनी गई है कॉमा सदस्यों के रूप में मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ। स्टॉप। विधानसभाओं की रचना और राज्य के अधिपति संबंधी संविधान के उपबंधों को हमने पूरी तरह से कार्यान्वित किया है और इस प्रकार हमने अपनी यात्रा की एक मंजिल पूरी कर ली है। स्टॉप। जैसे ही यह मंजिल समाप्त होती है दूसरी मंजिल शुरू हो जाती है। स्टॉप। कोई भी जाति या राष्ट्र अपनी भावी निर्माण यात्रा में आराम से नहीं बैठ सकता। स्टॉप। सत्रह करोड़ से अधिक भारतीयों द्वारा नवनिर्वाचित संसद के सदस्यों के रूप में आप ऐसे यात्री हैं जिन्हें उनके साथ साथ आगे बढ़ना है। स्टॉप। आपका यह बड़ा सौभाग्य है और आप पर भारी उत्तरदायित्व है। स्टॉप। इस ऐतिहासिक अवसर पर जब मैं आपके सामने बोल रहा हूँ कॉमा मुझे अपने प्राचीन देश और उसमें बसने वाले करोड़ों नर नारियों का ध्यान हो उठता है। स्टॉप। भाग्य हमारे सामने है और यह हमारा काम है कि हम उसके निमंत्रण को स्वीकार करें। स्टॉप। वह आह्वान महान भारत देश की सेवा के लिए है जिसने इतिहास के उषा काल से ही कॉमा जबकि सहस्रों वर्ष पूर्व उसकी कहानी आरंभ हुई थी सुदिन और दुर्दिन दोनों ही देखे हैं। स्टॉप। इस दीर्घ काल में इस देश को महान गौरव भी मिला और हमारा भाग्य विपत्तिमय भी रहा। स्टॉप। अब जबकि हम भारत की लंबी कहानी का नया अध्याय आरंभ करने वाले हैं कॉमा हमें पुनः यह निर्णय करना है कि हम उसकी सर्वोत्तम सेवा किस प्रकार कर सकते हैं। स्टॉप। आपने और मैंने अपने इस देश की सेवा का व्रत लिया है। स्टॉप। मेरी प्रार्थना है कि हम अपने व्रत में सत्यनिष्ठ सिद्ध हो और इसे पूरा करने के लिए अपना तन मन धन लगा दें। स्टॉप। पैरा। सुदीर्घ काल की पराधीनता के बाद भारत ने स्वतंत्रता प्राप्त की है। स्टॉप। सब कुछ सहकर भी इस स्वतंत्रता को बनाए रखना है कॉमा बचाना है और बढ़ाना है कॉमा क्योंकि इसी स्वतंत्रता के आधार पर ही तो प्रगति की जा सकती है। स्टॉप। किंतु केवल स्वतंत्रता ही पर्याप्त नहीं है। स्टॉप। उसे अपने साथ जनता को भी कुछ सुख लाभ कराना चाहिए और वे जिन बोझों से दबे हुए हैं कॉमा उनको कम करना चाहिए कॉमा इसलिए कॉमा यह बात हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हो गई है कॉमा कि हम तेजी के साथ जनता की आर्थिक उन्नति करने के लिए जुट जाएं और समता तथा सामाजिक एवं आर्थिक न्याय के जो उच्च आदर्श हमारे संविधान में अंकित हैं कॉमा उनको पूरा करने के लिए हम प्रयास करने लगे। स्टॉप। अपने सारे इतिहास में भारत ने मानवात्मा की कुछ अन्य प्रेरणाओं का प्रतिनिधित्व किया है। स्टॉप। संभवतः भारतवर्ष का विशिष्ट लक्षण यही रहा है और अभी हाल में ही इस प्राचीन भावना के उत्तम प्रतीक को हमने महात्मा गांधी के रूप में देखा है कॉमा जिन्होंने अपने नेतृत्व में हमें स्वतंत्रता दिलाई। स्टॉप। उनकी दृष्टि में राजनीतिक स्वतंत्रता प्राप्त करना एक महत्वपूर्ण कदम था कॉमा पर मानवात्मा की महत्तर स्वतंत्रता की दृष्टि से वह केवल एक प्रयास मात्र था। स्टॉप।